आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स कह करो सपाया बज प्रशन की फोडो खीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुर्प विडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउनलोड करें एक इस्थिर सुरोत की ओर सुरोता जा रहा है तो A option अभासी आवरित्ती वास्त्विक आवरित्ती से कम होगी B. अभासी आवरित्ती वास्त्विक आवरित्ती सधीक होगी C. अभासी आवरित्ती वास्त्विक आवरित्तिया समान होगी द्धानी के केवल गुडवत्ता में परिवर्तन होगा तो देखे दोतो इसको समझने के लिए हमको क्या समझना पड़ेगा दोतो डापलर प्रभाव ठीक है डापलर प्रभाव क्या होता है ये हमको समझना पड़ेगा तो Doppler एक वज्ञानिक थे दोस्तों इन्होंने ये सिद्धान दिया तो उसको Doppler प्रभाब बोलते हैं तो यह क्या होता है दोस्तों दिखे यहाँ पर मालो हमारा एक सुरोत है दोस्तों ठीक है मालो यह हमारा एक सुरोत है S as for the road जो द्ध्वानी उत्पन करता है अब यहां पर मालो एक उत्पन है जो उसको सुन रहा है उसको हम लोग बोलते हैं observer तो इसको स्रोता हिंधी में बोलते है इसको O से दर्शाता हूं तो दिखी धो जब भी स्रोत और स्रोता के बीच आप एक छिक गती होती ही दोस्तो तो क्या हो जाती है दोस्तो जो ध्वनी की जो आवरित्ती है उसमें परिवर्तान हो जाता है दोस्तो ठीक है जैसे हमने देखा होगा तो तो रेल गाड़ी है जैसे हमारे पास आता है दोस्तो तो हमको जो रेल गाड़ी की जो CT के आवाज है वो एकदम तेज सुनाई देती ही, मतलब उससे में आप्रित्यी बहुँत जादा होती ही, दो तो, और जैसे ही हम से दूर जाती ही दो, ट्रेन, तो जो सीठी के आवाज है, वो हमको कम सुनाई देने लगथी, मतलब उससे आप्रित्यी कम हो जाती है, तो इस तरह से क्या हो र तो आवरित्ति में परिवर्तन हो रहा है दोस्तों ठीक है इसी को हम लोग बोलते हैं डापलर प्रभाव तो देखे दोस्तों इसको मैंने सब्दों में भी यहां लिख दिया ठीक है शुरोत और सुरोता के बीच आप एक शिक गती होने कारण ध्वानी के आवरित्ति में जो परिवर्तन होता है इसी को हम डापलर प्रभाव कहते हैं दोस्तों तो देखे इसका सूत्र भी यहां पर दिया गया है दोस्तों यह देखे सूत्र एंडेस बराबर वी प्लस माइनस वी नॉट बटा वी प्लस माइनस वी एस यह पूरे का कोश्टक में है दोस्तों और इसक अब से अव्रित्ती कहलाएगे दोटा है और एच यहां पर द्वication के वेक को बता हुआ यहां पर दोनी के विक को बता volver को बता रहे है दोटा थे एक इस प्रश्ण में क्या बोल रहा है दो तो देखे इस्थिर स्रोत बोला है इसका मतलब क्या है दो तो स्रोत जो वी एस है ये इसका वेग हमारे सुनने हो जाएगा क्योंकि स्रोत इस्थिर स्रोत की और स्रोता जा रहा है अब स्रोता का हमारा कुछ वेग मिलेगा दोस्तो ठीक कि हमारा सूत्र क्या हो जाएगा दोस्तों यहां से यह जो हमारा सूत्र है न दोस्तों एंडेस वाला हा न तो देखे क्या मैंने बताया है दोस्तों वी एस हमारा सुन्या है और सुरोता जो है सुरोता जो है इस्थिर सुरोत की और जा रहा है न यह जो सुरोता है इस्तिर स्रोट के और जा रहा है दोस्तों तो यहां पर क्या होगा दोस्तों जो स्रोट से द्वनी लिक लेगा और स्रोटा उसकी और जा रही है तो दोनों का जो वेक की दिशा है दोस्तों विपरित है तो जूड जाएगा तो यहां पर क्या मिलेगा दोस्तो देखें V प्लस यहां पर क्या हो जाएगा दोस्तो वी ओ हो जाएगा ठीक है जूड़ जाएंगे यहां पर ठीक है और V यह नीचे में V मिल जाएगा क्योंकि V इस तो हमारे सुननी हो जाएगा दोस्तो और यह N ठीक है दोस्तो तो यहां से यह इस तरह के सोत्र हमको मिलेगा दोस्तों. ठीक है? तो यहां से आप देखें, दोस्तों, क्या संबन मिल रहा है? देखें, एन हमारे वास्ती का अवरिति है. V जो है हमारा ध्वनी का वेग है और उपर V प्लस V O हो रहा है मतलब उपर हमारा बड़ा रासी मिल रहेगा और नीचे हमारा छोटा मिलेगा सभाविक सी बात है तो यह पूरा मान क्या होगा दो एक से बड़ा आएगा तो एक से जब बड़ा आएगा दो तो N डेस जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा दो यहाँ से N से बड़ा हो जाएगा क्योंकि यह पूरा मान हमको बड़ा मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर क्या हो रहा है दो V प्लस V O जो बटा V है यह क्या है हमारा एक से बड़ा मिलेगा ठीक है तो इसलिए क्या हो जाएगा दोस्तों, इसलिए हमारा जो N-S है, ये क्या होगा, ये भी बड़ा मिलेगा N से, ठीक दोस्तों, तो इस तरह से देखिए हमारे आभासी आवरित्ती क्या होगी दोस्तों, ज्यादा होगी वास्तिविक आवरित्ती से, तो हमारा कौन सी option सहीं तो B option is the right answer दो तो आभ आसी आवरिती जो है वास्तिक आवरिती से अधिक होगी धन्यवाद पक्षटी से बारवी से लेकर नीट आयाटी जेई वो एडवांस के लेवल तक एक करोड से जादर चातरों का भरोज़ा आज से डाउनोट करें डाउटने डाप या वच्छाप करें अपने सारे डाउट्स आच चार्सो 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 पर